हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए केले की एकदम नई रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है, साथ में बहुत टेस्टी भी लगती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप दो पके हुए केले ले लीजिए, फिर उसके बाद इसके छिलके हटाकर मिक्सर ग्राइंडर में छोटे छोटे पीसेस कर कर डाल दीजिए। तो अब हम इसको पीसेंगे। फ्रेंड्स, यदि आप एक्सरसाइज करते हैं तो ये केले की जो रेसिपी मैं आज तैयार कर रही हूँ बहुत ही एनर्जेटिक है। आप इसे खाएंगे तो तुरंत से आपको शक्ति मिलेगी, काफ़ी शक्तिवर्धक है और स्वादिष्ट भी लगती है और काफ़ी जल्दी भी बनकर तैयार हो जाती है। तो आप इसे ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने इसमें अभी चीनी बिल्कुल भी नहीं डाली है क्योंकि आगे हम इसमें काफ़ी चीज़ें और मिक्स करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने केले को पीस लिया है। केले को एकदम बारीक नहीं पीसा है, इसमें छोटे-छोटे केले के टुकड़े भी दिखाई दे रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको पीसना है। तो हमारा ये केला तो पिस चुका है। अब इसमें डाल दीजिए थोड़ी सी कुल्फ़ी वाली आइसक्रीम। किसी भी प्रकार की आइसक्रीम डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो, जैसे आप चॉकलेट की आइसक्रीम डाल सकते हैं, मैंगो आइसक्रीम डाल सकते हैं या दूध की आइसक्रीम डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कुल्फ़ी वाली आइसक्रीम ले रही हूँ। यहाँ पर एक आइसक्रीम काफ़ी है। वैसे तो एक कुल्फ़ी से ही ये काफ़ी ठंडी हो जाती है, लेकिन फिर भी यदि आपको चिल्ड खाना पसंद है तो आप पाँच मिनट फ्रीजर में रखने के बाद सर्व कीजिएगा तो काफ़ी बढ़िया लगेगी। यहाँ मैं इसके छोटे-छोटे पीसेस कर रही हूँ आइसक्रीम के, तो मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे पीसेस करके डाला है। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है, बच्चों को बहुत पसंद आती है। आप केले के फ़ायदे तो आप सभी जानते हैं, केले में कितना ज़्यादा फाइबर, आयरन होता है, calcium होता है, तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद रेसिपी है। दो केले तो ज़रूर से खाने चाहिए। तो ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी, ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। और अब डाल दीजिए इसमें एक tbsp butterscotch sauce. Friends, इसकी रेसिपी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। मैंने वहाँ पर ब्राउन शुगर से butter scotch sauce बनाना सिखाया है और बहुत ही इजी वे में बताया है, तो आप ज़रूर से देखिएगा। अब इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा cherry petha. फ्रेंड्स, ये आगरे का एकदम फेमस cherry petha है। इसका फ्लेवर और टेस्ट काफ़ी बढ़िया होता है, तो इसे ज़रूर से डालिएगा क्योंकि इसके बिना आपको वो टेस्ट नहीं आएगा जो टेस्ट आपको मिलना चाहिए। तो हमारी बहुत ही टेस्टी केले की रेसिपी बनकर तैयार है। आप ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। बहुत ही एनर्जेटिक रेसिपी है। ख़ास बात यह है कि सिर्फ दो मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। यदि आपको ठंडा खाना है तो फ्रीज़र में रख के खाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। और यदि आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। यदि आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। फ्रेंड्स, इसी तरह नई रेसिपी में फिर मिलेंगे। Thank you, bye bye.